Uttar Pradesh में Yogi Adityanath मंत्रिमंडल के विस्तार की उल्टी गिनती शुरू हो गई है। मुख्यमंत्री Yogi Adityanath की बुधवार को राज्यपाल आनंदीबेन पटेल से भेंट के बाद अब मंत्रिमंडल विस्तार की तैयारियां होने लगी हैं। राष्ट्रपति Ram Nath Kovind का 29 अगस्त को प्रदेश का दौरा संपन्न होने के बाद चार मनोनीत विधान परिषद सदस्यों के नाम की सूची जारी होने के साथ ही मंत्रिमंडल विस्तार की तारीख भी तय हो जाएगी। Yogi Adityanath मंत्रिमंडल में अभी सात मंत्रियों की जगह खाली है। बीती 19 अगस्त को दिल्ली में भाजपा हाईकमान की बैठक के बाद मंत्रिमंडल विस्तार तथा मनोनीत विधान परिषद सदस्यों के नाम पर मुहर लग गई है। भाजपा शीर्ष नेतृत्व और मुख्यमंत्री Yogi Adityanath के बीच इसी को लेकर पिछले सप्ताह बैठक हो चुकी है। Uttar Pradesh में 2022 में होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर बेहद गंभीर भाजपा हाईकमान ने किसी भी मंत्री को बाहर नहीं करने का निर्देश दिया है। भाजपा किसी को भी नाराज करने की स्थिति में नहीं है। इसके साथ ही जातीय और क्षेत्रीय समीकरण साधने की राजनीति भी तय की गई है। 2022 के चुनाव को देखते हुए नए मंत्रियों को शामिल किया जाए, लेकिन पुराने किसी भी मंत्री को Yogi Adityanath मंत्रिमंडल से छुट्टी नहीं होगी। Yogi Adityanath सरकार के विस्तार में आठ मंत्रियों को शपथ दिलाई जाएगी। इसमें छह भाजपा के होंगे, जबकि सहयोगी दलों के दो विधायकों को भी मंत्री बनाया जाएगा। भाजपा की तरफ से संभावित मंत्रियों की सूची में हाल ही में भाजपा में शामिल होने वाले जितिन प्रसाद का भी नाम शामिल है। इनके साथ विधायक पलटू राम, कृष्णा पासी, तेजपाल नागर व छत्रपाल गंगवार को मंत्री बनाया जा सकता है।